जरा इस टॉपिक को समझिएगा। टॉपिक कह रहा है distance of a point from a line. किसी पॉइंट की एक लाइन से दूरी ज्ञात करिए। देखो टू डी में हम ज्ञात करना हमको आता था। हमारे पास एक लाइन होती थी A x plus B y plus C बराबर जीरो, और हमारे पास एक बाहर एक पॉइंट होता था x one comma y one, और इस पॉइंट से इस लाइन की दूरी निकालनी होती थी, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो इसका फॉर्मूला क्या था? बोले फार्मूला थोड़े याद है, हाई स्कूल में पढ़ा था, इंटर में नहीं पढ़ा था, अभी तो कल का फार्मूला हमको याद नहीं है। तो P बराबर हमने पढ़ा था A x one plus B y one plus C upon root A square plus B square, याद है? हमने प्लेन में भी पढ़ा था, हमने इंटर में प्लेन पढ़ा था। अगर प्लेन कोई मान लीजिए ये लाइन ना होकर के प्लेन होता है, ऐसे ये प्लेन होता, और प्लेन का इक्वेशन होता है A x plus B y plus C z plus D बराबर जीरो, और बाहर पॉइंट मान लिया x one y one z one है, अब प्लेन है तो थ्री डी होगा। तो अगर परपेंडिकुलर डिस्टेंस प्ले, पे, प्लेन के लिए निकालें तो ये था आपका A x one plus B y one plus C z one plus D upon root A square plus B square plus C square, ये हमने पढ़े, ठीक है। तो यही कंसेप्ट है, लेकिन यहाँ पर कहा गया है कि थ्री डी में भी लाइन है और लाइन का इक्वेशन सिमेट्रिकल फॉर्म में होता है। सिमेट्रिकल फॉर्म में याद है लाइन क्या होता है? बोले वह वर्ड ही पहली बार सुना है सिमेट्रिकल, वह फॉर्म में याद है। अगर कोई line x one y one z one से होकर पास हो रही है और उसके D Cs L M N या D R A B C हैं, तो equation x minus x one upon A is equal to y minus y one upon B is equal to z minus z one upon C था। ये इंटरमीडिएट में हमने पढ़ा है, ठीक है। लेकिन अब थ्री डी में लाइन को लेना है और कैसे क्या करना है, जरा देखिए ध्यान से, सावधान, पहले कंसेप्ट समझ लीजिएगा। ये कह रहा है कि find the distance of a point from a line, मतलब एक पॉइंट है x dash y dash z dash, ये एक पॉइंट है P, x dash y dash और जेड डैश, और एक लाइन है। अब सिंपल सी बात है, अगर आप लाइन कहोगे तो लाइन का इंट्रोडक्शन भी तो होना चाहिए ना, कि लाइन है तो लाइन के लिए यदि होना चाहिए भाई कहाँ से होकर पास हो रही है, कहाँ को आई, कहाँ से आई है, कहाँ को जाएगी ये लाइन, एक गाना था ना। तो ये लाइन कहाँ से होकर जा रही है, ये ए पॉइंट से होकर जा रही है, अल्फा बीटा गामा से, और इस लाइन के डीसीज हैं एल एम एन, और हमको ये डिस्टेंस निकालनी है परपेंडिकुलर पी एम, बस ये हमको चाहिए, ठीक।
जरा समझिएगा। तो अब चूंकि हमको इस्तेमाल तो इस लाइन का भी करना पड़ेगा। अब हमारे पास अगर टू डी होता तो अभी हमने बता दिया A x one plus B y one plus C upon root A square plus B square काम चल जाता। ये तो थ्री डी है। सावधान, हमने क्या किया, ए से पी को मिला दिया। जरा देखो ध्यान से, ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। तो राइट एंगल ट्रायंगल में हम चाहें तो P M square is equal to A P square minus A M square ले सकते हैं। जस्ती हूं ना बोलना, लेकिन आपको ए एम निकालना पड़ेगा पहले तो। तो ए एम कैसे निकालेंगे? ए एम क्या है? क्या ए एम इस लाइन का इस लाइन पे प्रोजेक्शन नहीं है?
बेस।
नहीं, बेस ना कहीं हम राइट एंगल ट्रायंगल की बात नहीं करें, ए एम निकालना है। ए एम है क्या चीज? आप तो कह रहे हो बेस से निकालें कैसे इसकी वैल्यू। तो A M is the projection of A P on this line है, ये पढ़ाया गया है आपको, इसके पहले वाले क्लास में हमने पढ़ाया है आपको, निकालने जा रहे हैं। यानी ए एम जो है वो क्या है? Projection of A P on the line, सही कह रहा हूं ना? अब किसी भी लाइन का किसी भी दूसरी लाइन पे प्रोजेक्शन का फॉर्मूला क्या बताया गया था? Projection of a line segment on a line, ये हमने पढ़ाया आपको। क्या पढ़ाया हमने? बोले ये ना पूछा करिए, आप बता दिया करिए। हमने कहा था एक लाइन ये है और इस लाइन के डीसीज हैं एल एम एन, और ये लाइन सेगमेंट है। ये line segment x one y one z one और x two y two z two से होकर पास हो रही है। ये प्रोजेक्शन है इसका, ये प्रोजेक्शन है। तो इस प्रोजेक्शन की वैल्यू बताई गई थी L x two minus x one plus M y two minus y one plus N z two minus z one. याद आया? यानी कि इसको देखिए, ये लाइन सेगमेंट आपका ये वाला हो गया, नहीं हो गया, और ये वाली लाइन ये वाली लाइन हो गई आकर के, तो आपका एल होगा और ये हो जाएगा x dash minus alpha plus M y dash minus beta plus N z dash minus gamma, ये होगा। तो इस तरीके से ए एम की वैल्यू हमको मिल जाएगी। निकाल लेते हैं ए एम की वैल्यू। तो ये प्रोजेक्शन कैसे निकला? L x dash minus alpha, x dash minus alpha plus M y dash minus beta plus N z dash minus gamma, ये ए एम निकल आया। अब आपको ए एम की लंबाई मालूम हो गई, ये डिस्टेंस आपको पहले से मालूम है, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट। तो हम इस ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगा दें। In triangle A A M P हमको पी एम निकालना है, तो P M square is equal to A P square minus A M square. और A P square, A P square क्या है? Distance between two point, x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. तो ये हो जाएगा x dash minus alpha whole square plus y dash minus beta whole square plus z dash minus gamma whole square. ये तो ए पी की वैल्यू हो गई, माइनस ए एम ये लिख चुके हैं आप, x dash minus alpha into L plus y dash minus beta into M plus z dash minus gamma into N. पहुंचे यहाँ तक। अब जरा जरा समझिएगा, हमने बताया था <clears throat> अगर x dash minus alpha, y dash minus beta और जेड डैश माइनस गामा ये डी आर्स होते हैं। देखो पढ़ के आना पड़ेगा आपको, जो चीज़ आज पढ़ाई जाएगी वो दिमाग में रहना पड़ेगा आपको, ठीक है। और एग्जामिनेशन के एक दिन पहले पूरी मैथमेटिक्स को पढ़ करके आप नहीं जा सकते। यहाँ तक की स्थिति है कि हम आपको बता दें ये क्वेश्चन एग्जाम में है कल, और आप उसी दिन उसको पढ़ के जाइए, कल नहीं वहाँ कर सकते आप, क्योंकि दिमाग में नहीं रहेगा वो। मतलब ऐसे ऐसे क्वेश्चंस हम लोगों ने देखे एमएससी वगैरह में कि भाई वो क्वेश्चन मालूम था ये क्वेश्चन आएगा, लेकिन हमने पढ़ा नहीं, लास्ट मोमेंट पे उसको पढ़ के गए, वहाँ भूल गए, क्योंकि वो दिमाग में नहीं रहेगा। और ये डीसीज डीआरस हमें इंटरमीडिएट से पढ़ा, पढ़ते हुए हम चले आ रहे हैं। तो ये x dash minus alpha actually में ये डी, डी आर्स हैं, और डी आर्स डी सीज के, के प्रोपोर्शनेट होते हैं, या डी आर्स कहो चाहे डी सीज कहो। जब x dash minus alpha, y dash minus beta और जेड डैश माइनस गामा को इनके बीच की दूरी से डिवाइड कर देते हैं तो डी सीज बन जाते हैं। तो ये डी सीज के प्रोपोर्शनेट होते हैं। तो अगर मैं एक चीज़ कर दूं, इसमें एक टेक्निक लगा दूं, एक्स डैश माइनस अल्फा का whole square plus y dash minus beta का whole square plus z dash minus gamma का होल स्क्वायर, तो ये एक तरीके से, ये ब्रैकेट लगाओ, ये एक तरीके से डी आर्स इस वाली लाइन के हो गए, और सेकेंड लाइन ये है, इसके डीसीज क्या है, एल एम एन। तो अगर मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूं L square plus M square plus N square से कोई दिक्कत, क्योंकि अल्टीमेटली इसकी वैल्यू तो वन ही होनी है, मल्टीप्लाई करने से कोई फर्क पड़ा नहीं। और माइनस इसको लिख दो X dash minus alpha into L plus Y dash minus beta into M plus Z dash minus gamma into N, ये लिख दिया हमने। ठीक, पहुंचिए यहां तक। अब देखिए अगर मैं इस, ये जो लाइन है ना, ये एक्स माइनस अल्फा क्या है, इस लाइन के डी आर्स है ना, डी आर्स डी सीज के प्रोपोर्शनल होते हैं। अगर मैं इसको मान लूं कि ये एल डैश है तो एल डैश स्क्वायर ये एम डैश है, एम डैश स्क्वायर ये एन डैश है, तो ये भी एल डैश होगा, ये भी एम डैश होगा, ये भी एन डैश होगा। तो ये लैग्रेंजेस आइडेंटिटी टाइप नहीं दिख रहा है, एल डैश का स्क्वायर प्लस एम डैश का स्क्वायर प्लस एन डैश का square into L square plus M square plus N square minus L L dash plus M M dash plus N N dash दिख रहा है। तो हम यहां पर लिख दें यूजिंग लैग्रेंजेस आइडेंटिटी। कैसे लिखेंगे इसको, तो हमने बताया था आपको, ये रब कर दें, हमने बताया था आपको लैग्रेंजेस आइडेंटिटी होती क्या है, L square plus M square plus N square into L dash square plus M dash square plus N dash square minus L L dash plus M M dash plus N N dash का होल स्क्वायर। इसको क्या लिखेंगे, तो हमने याद करने के लिए बताया था कि एल एम एन एल ऐसे लिख दो, L dash M dash N dash L dash लिख दो, तो इसको लिखेंगे M N dash M N dash minus M dash N का whole square plus N L dash minus N dash L का होल स्क्वायर प्लस ये वाला मल्टीप्लाई और plus L M dash minus L dash M का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। यही हो गया ना। अगर इस आइडेंटिटी को यहाँ फिट करें आप तो आपका एल एम एन क्या है? एल एम एन आपका है यहाँ पर x dash minus alpha, y dash minus beta, z dash minus gamma और एक्स डैश माइनस अल्फा, और ये है एल एम एन एल। तो इसको क्या लिख सकते हैं? P M square is equal to, इसको लिखेंगे एन दिस इंटू दिस लिखा जाएगा ना, y dash minus beta into N, तो इसको लिखेंगे y dash minus beta into N minus z dash minus gamma into N, यही लिखा जाएगा ना, का होल स्क्वायर प्लस, इसके नीचे लिख रहे हैं वहाँ वो लिखा हुआ है, इसका इससे मल्टीप्लाई होगा z dash minus gamma into L minus x dash minus alpha into N N का whole square plus x dash minus alpha into M plus minus y dash minus beta into L का होल स्क्वायर। ये डिस्टेंस निकल रही पी एम, बाद में रूट लगा देंगे तो डिस्टेंस मालूम हो जाएगी। पहुंचिए यहाँ तक। अब जरा ध्यान से इसको देखिए, ये डिटर्मिनेंट टाइप का लिखा हुआ है, इसको लिख सकते हैं, डिटर्मिनेंट कैसे होती है, this into this minus this into this होती है, तो इसको हम वाई डैश माइनस बीटा और यहाँ एन लिख दें और यहाँ लिख दें z dash minus gamma into, ये एन आ गया, गलत लिख गया क्या, ये एन है ये एम है, यहाँ एम लिख दें, लिख सकते हैं का होल स्क्वायर। अगर इसको खोलेंगे तो this into this minus this into this आएगा ना, प्लस यहाँ देखिए जेड डैश माइनस गामा और एक्स डैश माइनस अल्फा, यहाँ पर एल लिख, यहाँ एल लिख दें, यहाँ एन लिख दें का होल स्क्वायर, प्लस यहाँ देखिए x dash minus alpha into y dash minus beta, यहाँ एल लिख दें, यहाँ एम लिख दें का होल स्क्वायर। ये डिस्टेंस आ गई। तो P M is equal to, अगर इसको हम कुछ मान लें, इस पूरे को हम डी मान ले रहे हैं, पूरे को डी मान लेते हैं, आप कैलकुलेट करेंगे इतना बहुत बड़ी वैल्यू है, तो जब हमको पी एम निकालना होगा तो क्या करेंगे, इसी को अंडर रूट कर देंगे, तो यही डिस्टेंस बिटवीन, ये जो भी रिजल्ट आएगा, जो भी रिजल्ट आएगा वह रिजल्ट आएगा ना, कोई ना कोई वैल्यू आएगी ना, तो इसको करके अब ये आपको फॉर्मूला नहीं अप्लाई करना पड़ेगा, x dash y dash z dash से डिस्टेंस निकालनी है, वो लाइन के एल एम एन दिए हैं और लाइन अल्फा बीटा गामा से होकर पास हो रही है, तो ये distance of the point from the line निकल आया।
अब अगर ये लाइन जो पास हो रही थी अल्फा बीटा गामा से, अगर ये ओरिजिन से पास हो रही होती तो जहाँ पर ये आपके अल्फा बीटा गामा है वहाँ पर जीरो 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 हो जाएगा, ठीक है। तो एक स्पेशल केस चाहो तो लिख लो यहाँ पर, ये रब कर दें, इसको इतना रब करेंगे। लाइन को आपने अल्फा बीटा गामा से होकर पास कराया है ना, तो कह रहे हैं if line is passing through origin, एक स्पेशल केस है, स्पेशल सी आई एल केस है, if line is passing through origin zero zero zero, तो यहाँ पर जो आपका अल्फा बीटा गामा जीरो हो जाएगा, तो डायरेक्ट यही ना लिख दें, P M is then P M is equal to P M square is equal to यहाँ लिख दो जीरो, तो क्या आ जाएगा Y dash N minus Z dash M का whole square plus Z dash L minus X dash N का whole square plus X dash M minus Y dash L का होल स्क्वायर का पूरे का अंडर रूट, ये आपका पी एम निकल आएगा। डिटर्मिनेंट भी यहाँ लिखना चाहो तो यहाँ लिख दो जीरो जीरो जीरो, इसका मल्टीप्लाई कर दो तो रिजल्ट आ जाएगा। समझ में आ गया? अब इस पर बेस्ड क्वेश्चन आप लगाइएगा, ठीक है। डायरेक्ट फार्मूला यूज़ करेंगे, वहाँ पर आपको प्रोसीजर नहीं यूज़ करना है। बोले फार्मूला इतना खतरनाक है, इससे बढ़िया तो प्रोसीजर यूज़ कर लें, वो टाइम लगेगा ना, ये आपको याद करना पड़ेगा फार्मूला। एक सिमेट्री देख लो बस, कुछ नहीं है। X dash Y dash Z dash से होकर पास हो रही है, तो ये देख लो कैसे ये पॉइंट लिखे हुए हैं, कैसे अल्फा बीटा लिखे हैं, कैसे उनके डीसीज लिखे हुए हैं, ठीक है। तो ये आपका एक टॉपिक हो गया।